आज मैं तीरंगा इतली की रेश्पी लेकर आए हूँ, इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में उतना ही टेश्टी है और हेल्दी भी है, तो अगर आज की मेरी ये तीरंगा रेश्पी आपको पसंद आए, तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शक्सक्राइब कीजिए, शे तो मोटी वाली रवा होनी चाहिए, तो हमने जिस कटोडी से रवा लिया है, उसी कटोडी से हम छाश तालेंगे, तो यहां पे हम दो कटोडी छाश दालेंगे, और साथ में हम टेश्ट के अनुशार नमक भी डाल देंगे तो हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और 15-20 मिनट के लिए हम इसे कभर करके डेश्ट करने के लिए छोड देंगे अबाथ हास के साथ अपनी रवाजो है वो फॉर्मिट हो जाएगी 20 मिनट हो चुके हैं हम बेटर को चेक करेंगे तो हम धर्टन को हटा लेंगे अब यान से रेखिए अपनी रवा जो है फूल के थूड़ा जादा हो गया है और इसकी कंसिंस्टेंसी जो है वो भी एकदम परफेक्ट है अब हम क्या करेंगे गैस के तरफ चलेंगे गैस पे हमने इटली मेटर में एक लिटर पानी डालके उबलने के लिए रख लिया इसके बाद हम क्या करेंगे इटली ट्रे को ग्रीस करेंगे तो हम थोड़ा थोड़ा तेल लेंगे और इसे ग्रीस कर लेंगे इससे क्या होता है अपने इटली जो है उची परती नहीं है निकालने में बहुत ही आसाने से निकल जाती है तो ऐसे ही हम बागी के ट्रे भी ग्रीस कर लेंगे हमने ट्रे ग्रीस कर लिया अब हम क्या करेंगे इस मेटर में डालेंगे ब्लैक पेपर तो यहां पे हम एक चमच ब्लैक पेपर डालेंगे और आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसे इसकीप कर लिए नहीं तो यहां पे हम एक चमच चिली फ्लेक्ष डालेंगे और इसे हम अच्छे से mix कर लेंगे अब हम इसमें एक पैकेट एनो full शॉल्ड डालेंगे और इसे हम एक ही direction में ऐसे mix कर लेंगे एनो डालने के बाद अपनी बेटर जो है वो फूल जाती है अब हम इसे equal मात्रा में तीन जगार divide करेंगे तो हम छोटे छोटे दो बॉल लेंगे और इसमें से हम थोड़ा थोड़ा बेटर अज़त कर लेंगे तो यह एक ही सा और इसमें हम थोड़ा सा यह लेंगे अब हमें क्या करना है एक टटोरी को हम ऐसे वाइट ही रखेंगे और दुसरे में हम carrot घीश के डालेंगे यहाँ पे आप carrot juice भी डाल सकते हैं लेकिन घीशा हुआ carrot का श्वाद मुवें बहुत सुन्दर आता है तो इसके लिए हमने यहाँ पे carrot घीश के डाला है और color को हमें orange थोड़ा करना है तो हम इसमें one fish food color डालेंगे यह orange food color है तो इसको हम डालके और mix कर लेंगे color जादा नहीं डालना है हमें तो natural color ही पसंद है लेकिन इसे हम राज़्टिये दिवस पे बना रहे हैं तो थोड़ा सा color यूज किये हैं मिलकुल जड़ा सा अब हम इसे भी side कर देंगे अब दुसरी बॉल में हम डालेंगे बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता और इसे हम mix कर लेंगे और इसे भी हम color देने के लिए one pinch food color डालेंगे हमें ज़्यादा mix नहीं करना है दिलकुल one pinch color हमें डालके और इसे mix कर लेना है तो हमने तीनो बेटर तयार कर लिया है अब हम एक इतली ट्रे लेंगे और इसमें हम सबसे पहले white वाला बेटर भरेंगे तो जैसे आप सबको पता है mold में हम थोड़ा कम कम ही बेटर डालेंगे क्योंकि इतली फुलने के बाद उपर दखा जाती है अब हम दुसरे ट्रे में ग्रीन कलर का पेष्ट डालेंगे तो हमें दो दो चमच ही डालना है ग्रीन वाला ट्रे हम साइड बढ़ देंगे अब हम तीसरे ट्रे में और इंज कलर का बेटर डालेंगे तो इसमें भी हम दो दो चमच डाल देंगे प्रे हमने रेवी कर लिया है अब हम गैस के तरफ चलेंगे तो हम एक कपड़ा के हां से धक्तन को हटा लेंगे क्योंकि धक्तन बहुत गरम है अब ध्यान से देखिए पानी में उबाल आ चुका है तो सक्से पहले हम वाइट वाला प्रे सिट करेंगे अब हम इसे कब्रे करके 20 मिनट तर तेज फ्रेम पर उबालेंगे 20 मिनट हो चुके हैं अब हम एक बार इपली को चेक करेंगे तो सबसे पहले हम धक्तन को हटालेंगे अब ध्यान से रेखिए कितनी अच्छी अपनी इपली फुली हुई है अब हम एक टूस्पिक लेंगे और इपली को चेक करेंगे तो ऐसे हम बीच-बीच में बोध के और टूस्पिक चेक करेंगे बेटर बिल्कुल नहीं लग रहा है इसका मतलब अपनी इपली जो है ओ पक चुकी है तो अब हम गैस के फ्रेम को आउस कर लेंगे और इसे ऐसे ही ठंडा होने देंगे अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे तो आप दीन वाला भी देखिए अच्छे से फूल चुकी है वाल्ट वाला भी इटली फूल चुकी है तो इसे हम और ठंडा करेंगे बाद में हम डी मॉल करेंगे अब हम इतली को डी मॉल करेंगे तो हम ऐशे स्पून को पानी से थोड़ा सा गीला कर लेंगे और इसे ऐसे हम चंद के सहारे भूमाते हुए निकाल देंगे यह बहुत ही आसानी से डिमोंड हो जाता है इतली के हमने प्लेटिंग कर ली है आप ध्यान से देखिए कितनी मस्त तिरंगा इतली दिख रही है खाने में ये बहुत ही टेस्टी है और बच्से तो इसे बुल मौश से खाते हैं क्योंकि ये तिरंगा दिख रहा है तो फ्रेंड्स अगर आज की मेरी तिरंगा इतली की रेश भी आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए और कमिट करना मत भूलिए धन्यवाद